कि अभाव मैं भी भारत ने चेंपियन पैदा किये हैं, मेरे साथ मंच पर हमारी बेहन पीटी उसाजी बैटी है, लेकिन फिर भी हर देश वाजी को हमेशा एक कमी खलती थी, हमारा इतना बड़ा देश, इंटरनेशनल स्पोर्ट्स इवेंट की मेडल टेली में हम बहुत पीछे रह जाते थी, इसलिए 2014 के बार हमने देश की इस पीड़ा को राष्ट्रिय संकल्प से पीड़ा को दूर करने का बिड़ा उठाया, हम बडलाव लाए स्पोर्ट्स इंफ्रसेक्टर में, हम बडलाव लाए चयन प्रक्रिया में, हमने उसे और पारदर्सी बनाया, हम बडलाव लाए खिलाडियों को आर्थिक मदद देने वाली योजनाओं में, हम बडलाव लाए समाज की मानसिक्ता में, पुरानी सोच, पुरानी अप्रोच के कारण, हमारे स्पॉर्ट इको सिस्टिम में, जो रोड बलॉक्स थे, हमने उन्हें एक-एक करके दूर हटाने का काम शुरू किया, सरकार ने टैलेंट की खोच से लेकर, उनके हैंड होल्डिंग कर, ऑलिम्पिक पोडियम तक पहुँचाने का, एक रोड मैब बनाया, इसका परणाम हम आज पूरे देश में देख रहे हैं, साथियों, पहले की सरकारों में, स्पॉर्ट के बजेट को लेकर भी, संकोच का भाव रहता था, लोग सोचते थे, कि खेल तो खेली है, खेली है और क्या है, इस पर खर्च क्यों करना, हमारी सरकार ने, इस सोच को भी बदला, हमने स्पॉर्ट का बजेट बढ़ाया, इस वर्ष का सेंट्रल स्पॉर्ट बजेट, नव वर्ष पहले की तुलना में, तीन गुना अधिक है, सरकार ने, खेलों इंडिया से लेकर, टॉप स्कीम तक, देश में खेलाडियों को आगे बढ़ाने के लिए, एक नया एको सिस्टिम बनाया है, इन योजनाओं के तहट, देश भर से, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्शलिटी स्तर से, आप जैसे प्रतिबासाली खिलाडियों की पहचान की जा रही है, उनकी ट्रेनिंग, उनकी डायेट, उनके दूसरे खर्चों पर, सरकार बहुत पैसा खर्च कर रही है, टॉप्स यानि T.O.P.S. यानि Target Olympic Podium Scheme, इसके तहर, देश के सिर्ष खिलाडियों को दुनिया की स्रेश्टर ट्रेनिंग दी जाती है, आप कल्पना कीजिए, खेलों इंडिया योजना के तहर, अभी देश भर के, तीन हजार युवां के हमारे के जाती है, खिलाडियों की ट्रेनिंग चल रही है, इतना बड़ा टैलेंट पूल, खिलाडियों का तयार हो रहा है, और इस मैंसे हर खिलाडि को प्रती वर्स, छे लाग रुपिये से अधिक की स्कॉलर्शिप दी जा रही है, खेलों इंडिया अभ्यान से लिकलने वाले करिब सवासों युवां खिलाडियों ने एशियाई खिलों में हिस्सा लिया था, पुराना सिस्टिम होता, तो शायद ही इस प्रतिभा को कभी पहचान मिल पाती, इन प्रतिभा साली खिलाडियों ने 36 मेडल जीते, खेलों इंडिया से खिलाडियों की पहचान करो, उन्हें तैयार करो, और फिर टॉप से उन्हें ओलेम्पिक पोडियम फिनिस की टेनिंग और टेंपरामेंट दो, यह हमारा रोडमेप है, मेरे युवा साथियों किसी भी देश के स्पोर्ट सेक्टर की प्रगति का सीधा नाता उस देश की अर्थे बवस्ता की प्रगति से भी जुड़ा होता, जब देश में नेगेटिविटी हो, निराशा हो, नकारात पकता हो, तो मैदान पर भी, जीवन के हर खेत्र पर भी, इसका बहुत बुरा असर दिखता है, भारत की ये सक्सेश फूल स्पोर्ट स्टोरी, भारत की ओवरॉल सक्सेश स्टोरी से अलग नहीं है, भारत आज हर्थ सेक्टर में आगे बढ़ रहा है, नये रिकॉर्ड मना रहा है, भारत की स्पीड और स्केल का मुकाबला, आज मुश्किल है, भारत कैसे आगे बढ़ रहा है, इसका अंदाजा आपको बीते तीस दिनों के काम और उपलब्दियों से मिलेगा, साथियों मैं आपका ज़्यादा समय नहीं ले रहा हूँ, आप कलपना कीजिए, आपका उजवल भविश्य कैसे तयार की जा रहा है, मेरे नौजमान गौर से सुनिये, सिरथ तीस दिन के मैं काम बताता हूँ आपको, पिछले तीस पैंतिस दिन में क्या हुआ है, और आपको लगेगा, अगर इस पीड और स्केल से देश आगे बढ़ रहा है,